मत्रा के बल्देव थाना छेत्र में बरॉली मार्ग पर पिछली 15 जून को हुई 40,000 रुपई की लूट की घटना के मामले में पुलिस ने एक अभियुक्त को गरफतार किया है इस संबंद में आज पुलिस लाइन सवागार में आयोजेत प्रेस वारता में जानकरी देते हुए एस पी देहात आदित्य शुकला ने बताया कि पकड़े गए पदमाश के कबजे से लूट में प्रयुक्त मोटर साइकल अवेत तमंचा और करीब शाड़े 5,000 रुपई की नगदी भी बरामद हुई है यह जनुपद मत्मुरा में थाना बल्देव के अंतरगत 16-6,19 को एक लूट हुई थी 40,000 रुपई की जिसमें यह अभिक्त हमारे पूरु से ही प्रकास में आ गए थी तीन और इन पर 15-15,000 रुपई का इनाम खुशित था यह हमारे टीम जो इस अच्चो बल्देव हैं इनके नित्रत्त में इनकी टीम ने सफरता प्रात की है कुछ में से एक अभिक्त की गिरिफ्तारी की गई है इसका नाम रिंकू पुत्र सुरेश है यह बरोली का रहने वाला है यह लूट की घटना में सामिल था और इसके दो अन्य साथी अभी फरार चल रहे हैं उनको सीगरी गिरिफ्तार किया जाएगा और उनको जेल भेजा जाएगा इस पर गंगेश्टरात की कारवाई भी की जाएगी इसके साथ में इनके कबजे से कुछ पैसा बरामद हुआ है जिसे लूट में प्रिफ्ट हुई मोटर साइक बरामद हुई है यह कमंचा एक अदद बरामद हुआ है इससे और कार्तू से बरामद हुआ है इस परकार से इसको पहली बार इसने एक क्राइम किया है काफी पूस्ताच के बाद काफी शुराग्रसी पतारसी के बाद यह जानकारी जो हुई है तो उसमें इसका पहला मत्रा के बल्देव थाना छेतर में बरॉली मार्ग पर पिछली पंद्रे जून को हुई 40,000 रुपई की लूट की घटना के मामले में पुलिस ने एक अभियुक्त को गरफतार किया है इस संबंद में आज पुलिस लाइन सवागार में आयोजेत प्रेस वारता में जानकरी देते हुए एस पी देहात आदित्य शुकला ने बताया कि पकड़े गए पदमाश के कबजे से लूट में प्रयुक्त मोटर साइकल अवेत तमंचा और करीब शाड़े पाँच हजार रुपई की नगदी भी बरामद हुई है यह जनुपद मत्मुरा में थाना बलदेव के अंतरगत 16-16 को एक लूट हुई थी 40,000 रुपई की जिसमें यह अभिप्त हमारे पूरु से ही प्रकास में आ गए थी तीन और इन पर 15-15,000 रुपई का इनाम खुशित था यह हमारे टीम जो इस अच्चो बलदेव हैं इनके नित्रत्त में इनकी टीम ने सफरता प्रात की है कुछ में से एक अभिप्त की गिरिफ्तारी की गई है इसका नाम रिंकू पुत्र सुरेश है यह बरोली का रहने वाला है यह लूट की घटना में सामिल था और इसके दो अन्य साथी अभी फरार चल रहे हैं उनको सीगरी गिरिफ्तार किया जाएगा और उनको जेल भेजा जाएगा इस पर गंगेश्टरात की कारवाई भी की ज इस प्रकार से इसको पहली बार इसने एक राइम किया है काफी पूस्ताच के बाद काफी शुरागरसी पतारसी के बाद यह जानकारी जो हुई है तो उसमें इसका पहला क्राइम है और इसने बड़े ही सातिर भंग से इसे घटना को अंजाम दिया था इसको गिरिफ्तार कर कर देंगे जयागा